का मैसेज आपके लिए हनुमान जी की तरफ से है और ये आपकी रीडिंग है। और आज इंटरेस्टिंग बात ये है कि हम हनुमान जी से मैसेज रिसीव कर रहे हैं और आपको पता होगा हनुमान जी जो है मंगल का नंबर नाइन होता है। नाइन नंबर का कार्ड फर्स्ट है, bottom of deck nine number है, नाइन नंबर है, नाइन नंबर है, नाइन एंड नाइन, मतलब मोस्टली कार्ड ही नाइन नंबर के आए हैं पूरी रीडिंग में। थोड़ा सा सेंसिटिव मैसेज है, अगर आप सच में हनुमान जी के भक्त हैं तो इसे रिसीव करेंगे क्योंकि ये आपके बारे में है, मतलब ये किसी और पर्सन के बारे में यहाँ बात नहीं हो रही, आपके बारे में बात हो रही है। आप ऐसा हो सकता है कि इस टाइम बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन, एनजाइटी, आपको रात को नींद नहीं आती होगी, अकेलापन, आइसोलेशन, एक बहुत ही मतलब बुरी स्थिति से गुजर रहे होंगे या जल्दी ही गुजरने वाले हैं। यहाँ पर बात ये की जा रही है कि आपके अंदर जो भी नेगेटिव हैबिट्स हैं, नेगेटिव बिलीफ सिस्टम है, नेगेटिव बिहेवियरल पैटर्न है, जो भी आपके खुद के ईगो, खुद की जो अंदर की जलन, नफ़रत, एंगर, इसको अब ख़त्म करने का समय आ गया है, इसको अंत करने की ज़रूरत है और आप ऐसा करेंगे भी क्योंकि आपको जो ज़िंदगी का सबक है, जिसके लिए भी ये मैसेज है, वो शायद मिल गया है या आने वाले समय में मिलेगा, क्योंकि ये अब छोड़ने का समय आ गया। शनि का नंबर है, नंबर एट है, आप इससे आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे मैंने जब गाइडेंस ली भी तो ये जो है नाइन नंबर एंड की बात करता है, तो आप इससे आगे बढ़ेंगे, इसका अंत खुद करेंगे। यहाँ पर ना अब आप अपने आप से बात करेंगे, आप अपनी अपने गुरु खुद बनेंगे और खुद से पूछेंगे कि बस जो मेरे नेगेटिव पैटर्न्स थे, जो भी मेरे बिलीफ सिस्टम थे, जो भी मेरे बिहेवियर पैटर्न है, मैं उसे अंत करूँगा और इसको अंत करेंगे और आगे बढ़ेंगे और इंट्रोस्पेक्शन की तरफ जाएंगे। The hermit का कार्ड इंट्रोस्पेक्शन को भी बताता है, इनर जर्नी को बताता है। आप इंट्रोस्पेक्शन की तरफ जाएंगे, आप खुद से क्वेश्चन करने वाले हैं, आप खुद से सवाल करने वाले हैं और अपने इन पैटर्न का एंड करेंगे। न्यू मून का डे आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हीलिंग के लिए। जब आप ये सब करेंगे तो यहाँ पे देखिए the star का कार्ड है जो कि हीलिंग को ही बताता है। जब आप इस तरीके से काम करेंगे तो आप इमोशनल हीलिंग करेंगे। इस हीलिंग में आपके लिए कोई ना कोई सपोर्ट अवेलेबल है जो किसी भी माध्यम से आपको मिल सकता है, कोई ना कोई हेल्प अवेलेबल है। आपको न्यू मून मेडिटेशन करना बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। न्यू मून मेडिटेशन कर सकते हैं, सॉरी फुल मून मेडिटेशन कर सकते हैं। फुल मून मेडिटेशन करना बहुत अच्छा होगा। सत्रह तारीख को फुल मून है, हीलिंग है आपके लिए और गाइडेंस अवेलेबल है हीलिंग में। जब आप इस पूरी सिचुएशंस को डील करेंगे इस तरीके से, अपने ऊपर काम करेंगे, एक्चुअल में इसको डीप शैडो वर्क कहा जाता है।
तो आपकी लाइफ में स्ट्रॉन्ग न्यू बिगनिंग है जो डिवाइन आपको एज अ रिवॉर्ड देंगे, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा समय है जो हनुमान जी बता रहे हैं कि अपने अंदर की डेविल एनर्जी को पकड़ो और उसको फेस करो, उसको मिरर करो और उससे आगे बढ़ो, उसकी एंडिंग करो, ठीक है। और फिर आपकी लाइफ में एक स्ट्रॉन्ग न्यू बिगनिंग है जो नए चैप्टर्स को खोलेगी और एक अच्छी शुरुआत को लाएगी। Thank you so much. नमस्ते।